दोस्तों क्या अभी तक आपने बीटेक में अडमिशन नहीं लिया है और आप देख रहे हैं कि अच्छा कॉलेज तो हम बात करने वाले हैं सरेम इन्वरसिटी के बारे में जो केटी यार मेंन केंपस चिन नहीं में है उसके और भी केंपसेज है जी हम सारा बात करेंगे आपक बीटे कंप्यूटर साइंस इलेक्टर और इस एलेक्टिकल मेकेनिगल में कंफॉर्म सीट कैसे मिलेगा उसका भी बात करेंगे पूरा वीडियो देखेंगे और आप वीडियो को पूरा देखें कमेंट जरूर करेंगे कि आप क्या इस उसलेना चाहते हैं मेरे दोस्तों SRM University के जो main campus का नाम है उसे कहते है SRM Cut and Culture जी आप पूरा देख सकते हैं कि infrastructure कैसा रहेगा और जो cut ups क्या होंगे, courses क्या होंगे, placement क्या रहेगा और A to Z बात अगर हम लोग SRM के main campus की बात करें तो SRM Institute of Science and Technology जी अगर हम लोग website की बात कर ले तो आप देख सकते हैं SRMist.edu.in यह official website है जो main campus का आपको screen पे दिख रहा है, जो की A to Z हम लोग आगे का भी बात कर लेंगे, जो की campuses आपको जो main बात मैंने बताया, वो KTR Cut and Culture Chennai का, रामापूरम, बारापिलानी और SRM, जी मेरे दोस्त SRM Sonipat, जो की एक बढ़िया university है, SRM group का, और SRM Delhi NCR, हम लोग पूरा बात करते main campus की बात कर लें, तो 1985 का ये campus established है, जो की इसमें बीटेक, एमटेक, बीवीए, बीस, लगबख सारे courses पर हाई कराया जाते हैं आपको, और ये जो college है, ये आपको connectivity की बात कर लेंगे, तो आपको airport, जो Chennai airport हो है, वहाँ से जा सकते हो, बाई रोट जा सकते हो, ये साड़ा च का campus है मेरे दोस्तो, srminiversity.ac.in, जो srmsonipat का, अगर आप infrastructure की बात करेंगे, तो आपके सामने screen पे दिख रहा होगा, यहीं पे, मैं आपको description में एक link दे दूँगा, वहाँ से आप srmsonipat के universities में apply कर सकते हो, जिसमें आप b.te computer science, electronics, electrical, mechanical, इन सारे courses में आप confirm seat ले सकते हो, जी आपको link पे click करना है, आपको मैं link, इस तरह से link दे दूँगा description में, आपको link apply to पे click करना है, और इस तरह का open हो जागा portal, जो की srmsonipat जो है, वो neck a plus university है, दोस्तो, यह बहुत important है, और आपको apply करने का तरीका है, यहाँ पे, अपना name डालेंगे, 10th के according, email डालेंगे, mobile नमर डालेंगे, और mobile नमर OTP डालेंगे आपको, जो mobile पे जाएगा आपको, state select कर लेंगे, जिस state से भी हो, city select कर लेंगे, आपको screen पे आ जाएगा, और यह करके submit register कर देना है, तो इससे आपका application srm university में चला जाएगा, फिर आप admission के लिए बात कर सकते हैं, आप हमारे export के दिगर नमर पे भी बात करके पूछ सकते हैं, आगर हम लोग इस सारे इन सोनीपत की बात कर लें, तो rank 1 in, for excellence in IT in email learning की बात करें, तो learning education के मामले में बहुत आगे है, यह सारे आपको ranking दिख रहा है, नेक्ट बात करने, तो यह double A, double A plus rated university है, आपको North India का, आपको यह दिख रहा है, औ और first university in academic affiliated with Haryana University, आपके सामने दिख रहा होगा, जिसमें BTEC कर सकते हैं, law कर सकते हैं, management कर सकते हैं, courses के, humanities के, hotel management के, और जो industry collaboration है, जहां पे आपको training होगा दिया जाएगा, यह आपके सामने IBM Reliance Data, यह सभी चीज दिख रहा होगा, 50 plus industry and international collaboration है, JBA के सांथ है, TCS Reliance GeoInfo के सांथ है, और यह NAC A+, जो मैं already बता चुका हूँ, यह सारे features इनके हैं, जिसमें आप placement के लिए जा सकते हो, SRM University, Sonipat में, University के Sonipat की बात करें, तो 50 लाग का highest package हुआ है, 315 companies visited है, और 95% students already placed है, दोस्तों, और placement चल रही है, 24 में अच्छे placement है, अगर आप company or recruiters भी देखोगे, तो MNC स आरे available है, तो आप इस तरह से, आप SRM Sonipat में admission के लिए देख सकते हो, यह पूरा हमने detail में बात कर लिया, और यह आप foreign university के साथ भी इनके tie-ups है, जिसमें student exchange programs होते हैं, तो यह पूरा detail आपके सामने में ने सेर किया, अगर आप SRM University Sonipat में admission के लिए देख रहे हो, जिसमें आ SRM University के, जो main campus है, और जो Sonipat का region का campus है, उसके बारे में आपको पूरा detail में बताया, अगर कोई question है, तो comment करके पूछे, और call करके भी बात कर सकते हैं, मिलते अगले वीडियो में, bye, take care, see you again